जमातियों से उत्तराखंड में हड़कंप, इस वक्त की बड़ी खबर। तीन महीने में 1250 जमाती शामिल हुए थे। जमात में देहरादून से 680 लोग पहुंचे थे। पुलिस ने सभी का डेटा इकट्ठा किया, 14 लोगों को क्वारंटाइन के लिए भेजा। बाकियों की तलाश में जुटी पुलिस। पुलिस लगातार छापे मार रही है। जमात में शामिल लोगों की तलाश जारी है। तो बड़ी खबर, जमातियों से उत्तराखंड में भी हड़कंप मच गया है। तीन महीने में 1250 जमाती शामिल हुए थे। तो जमात में देहरादून से 680 लोग पहुंचे थे और पुलिस ने सभी का डेटा भी इकट्ठा कर लिया है। 14 लोगों को क्वारंटाइन के लिए भेजा गया है। जमातियों से उत्तराखंड में हड़कंप, इस वक्त की बड़ी खबर। तो पुलिस ने सभी का डेटा इकट्ठा किया। सीधा रुख करेंगे देहरादून का संवाददाता विनोद कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे ताजा जानकारी लेते हैं। विनोद, क्या अपडेट है, क्या कहां कहां छापेमारी हुई है और किस तरह से वहां पर सिचुएशन है फिलहाल कोरोना को लेकर?
देखिए लवी जी, जिस तरह से पूरे प्रदेश में लॉकडाउन है और ऐसे में ये खबर ज़रूर एक संकट वाली होती है, मुसीबत ज़रूर खड़ी हो सकती है लोगों की। और जिस तरह से निज़ामुद्दीन में जो जमात में लोग गए थे उनका आंकड़ा एक बड़ा है और तीनों में तीन महीने की अगर बात करें तो बारह सौ से लोग ज़्यादा नमा से ज़्यादा लोग नमाज नमाज जमात में गए हैं।
जी
लेकिन ये माना जाए कि अभी फ़िलहाल अभी 26 लोगों को चिन्हित किया गया है और चिन्हित वाले जितने लोग हैं उनमें से 14 लोगों को क्वारंटीन करके चिन्हित करके क्वारंटीन किया गया है और दूसरे लोगों की तलाश जारी है। और सबसे महत्वपूर्ण ये ये बात है लवी कि अभी फ़िलहाल अलग अलग इलाकों में निज़ामुद्दीन से 280 जो उत्तराखंड के लोग हैं वो अलग अलग इलाकों में जमात के लिए गए हैं ये, लेकिन अब वो किन राज्यों में हैं उनके बारे में पुलिस पूरी तरह से जांच पड़ताल कर रही है। आखिरकार वो किन किन अलग अलग इलाकों में है, जो क्योंकि एक सेंटर पॉइंट निज़ामुद्दीन का है, वहीं पर वो सब इकट्ठे होते हैं, वहीं से सबकी ड्यूटियां लगाती हैं कि इस्लाम के प्रचार प्रसार के लिए वहीं से निकलते हैं। लेकिन तीन महीने के बाद में वो उसी स्थान पर आते हैं। अभी उनको तीन महीने नहीं हुए, लेकिन अभी जो आंकड़ा है अभी 280 लोग उत्तराखंड से बताए जा रहे हैं जो इस्लाम के प्रचार प्रसार में यानी जमात के माध्यम से गए हुए हैं। अभी वो उनको चिन्हित करने का कार्य पूरी तरह से इंटेलिजेंस कर रही है। लेकिन अभी इतना ज़रूर माना जा रहा है कि 26 लोगों को चिन्हित किया गया है और 26 में से 14 को क्वारंटीन कर लिया गया है, जिसमें सबसे ज़्यादा हरिद्वार, रुड़की, देहरादून और ऊपरी पहाड़ी इलाकों की बात करें उत्तरकाशी है और नैनीताल की नैनीताल के कुछ लोग हैं।
जी
लेकिन पूरी तरह से ये ऐसी परिस्थिति उत्तराखंड में हो गई है, लोगों की मुसीबत यहाँ लबी बढ़ सकती है। लेकिन इतना ज़रूर है कि पूरे प्रदेश में जिस तरह से लॉकडाउन है और पूरे प्रदेश के लोग कोरोना वायरस को लेकर एक डरे हुए हैं, उनके लिए ये खबर ज़रूर मुसीबत वाली हो सकती है, अच्छी नहीं हो सकती है। लेकिन अभी प्रशासन की अगर बात करें, प्रशासन पूरी तरह से चौकन्ना है, सतर्क है। जो लोग उत्तराखंड से बाहर हैं उनको तुरंत क्वारंटीन कर दिया गया है और दूसरों की तलाश जारी है, आखिरकार वो लोग हैं कहाँ।
जी विनोद।
और ऐसे में जो 280 लोगों में से अभी 26 का पता चल पाया है और जो बाकी के लोग हैं जो निजामुद्दीन से अलग-अलग इलाकों में गए हैं, देश के अलग-अलग कोनों में इस्लाम के प्रचार प्रसार के लिए गए हैं, उनकी तलाश जारी है इंटेलिजेंस की तरफ से। लेकिन अब ये देखना होगा आखिरकार कितने लोग जल्द से जल्द यहाँ पहुँचते हैं, उनको कैसे प्रशासन किस तरह से क्वारंटीन करता है, उनकी देखरेख करता है, ये बड़ी महत्वपूर्ण होगा। लेकिन अभी फ़िलहाल इतना माना जाए कि करीब 260 लोग अलग-अलग इलाकों में हैं, देश के कोनों कोने में अलग-अलग इलाकों में है, जो इस्लाम के प्रचार प्रसार में जुटे हुए थे। 280 का आंकड़ा भी शुरुआती दौर में ये निकल कर आया है। लवी
जी विनोद, ऐसे में ये बहुत अहम है जानना कि जो अब भी लोग चिन्हित किए गए हैं और उनका पता लगाया जा रहा है, उनको भी क्वारंटाइन किया जाएगा, लेकिन जिन लोगों को क्वारंटाइन किया गया, जिन चौदह लोगों को, उन लोगों की रिपोर्ट कब तक आ जाएगी और वो क्वारंटाइन से भागे नहीं, उसको लेकर क्या व्यवस्था है, और जो फरार लोग हैं जिनकी तलाश की जा रही है उनको पकड़ने के लिए, उनको लाने के लिए, आइसोलेट करने के लिए क्या मोड ऑफ एक्शन रहेगा?
जी देखिए, प्रशासनिक अगर बात करें, प्रशासन के तौर पर उन पर जो भी 26 लोग थे उनमें से 14 को कल ही क्वारंटीन कर लिया गया था। ये पूरे प्रशासन की तरफ से ये पुष्टि कर ली गई थी और जो बाकी के जो शेष लोग हैं उनको तलाशा जा रहा है और पूरे तरह से अभी उनके सैंपल्स लिए गए हैं और दो, दो से तीन दिन बाद ये रिपोर्ट आती है, क्यों हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज में ये सारी रिपोर्ट्स पहुँच रही हैं, वहीं से तीन, दो या तीन दिन के बाद में पता चलता है आखिरकार कौन सी रिपोर्ट नेगेटिव है या पॉजिटिव है।
जी।
लेकिन इतना ज़रूर माना जा रहा है कि प्रशासन के, के लिए भी एक ये चुनौती होगी, आखिरकार जो लोग जो, जिनको तलाशा जा रहा है वो कहाँ है और अन्य जो जितने उत्तराखंड से अलग-अलग इलाकों में है, यानी देश के अलग-अलग इलाकों में उत्तराखंड से जो जमाती गए हुए हैं उनको भी तलाशना एक बड़ा चुनौती प्रशासन के लिए होगा, पुलिस प्रशासन के लिए होगा। लेकिन किस तरह से महफूज पूरे उत्तराखंड को हम रख पाए, ये भी एक सरकार के लिए बड़ी चुनौती है, प्रशासन के लिए बड़ी चुनौती है। लेकिन इतना ज़रूर है कि राहत की खबर थोड़ी सी ये भी है कि जो यहाँ का आंकड़ा है पूरे प्रदेश में अभी 7 पॉजिटिव केस पाए गए हैं, जिनमें से दो, दो, दो मरीज अभी ठीक होकर अपने घर पहुंच गए हैं, उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है और जो अभी पॉजिटिव आंकड़ा है वो 5 का है। लेकिन अभी ये माना जाए कि जिस तरह से पूरा प्रशासन, सरकार चौकन्नी है, एडवाइजरी जारी की गई है, आप सतर्क रहे, सावधान रहे, तमाम डिस्टेंस मेंटेन रखे, उस दौरान इस दौर में अगर ऐसी खबरें आती हैं तो ज़रूर उत्तराखंड सरकार की मुश्किलें बढ़नी लाजमी है और लोगों की मुश्किलें बढ़नी लाजमी है, क्योंकि ये एक ऐसा कदम है जिसने पूरे तरह से जो ज-, अ, अ, न, न, निज़ामुद्दीन जमात में जो लोग गए थे उसने पूरी तरह से उत्तराखंड में हलचल पैदा कर दी है।
जी
आखिरकार किस तरीके से सावधानी अब बरती जाए, प्रशासन किस तरह से जो चिन्हित लोग हैं उनकी देखरेख करे और जो अन्य लोगों की तलाश की जा रही है उनका उनको कैसे चिन्हित करके क्वारंटीन करे और पूरे प्रदेश को बचाए, ये बड़ी एक चुनौती सरकार के लिए भी है और प्रशासन।
चलिए, हलचल प्रदेश में तेज है और सावधानी बरती जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया विनोद इस तमाम जानकारी के लिए, अपडेट देने के लिए। तो ये थे सहयोगी विनोद हमारे साथ जुड़े हुए थे, देहरादून से अपडेट दे रहे थे। फिलहाल जो चौदह लोग हैं उन्हें क्वारंटाइन किया गया है और बाकी लोगों की तलाश की जा रही है।